साथियों नमस्कार, मैं राकेश केसरी आप सभी को the Officers Academy के इस यूट्यूब लाइव प्लेटफॉर्म पर स्वागत करते हैं। तो चलिए हो जाए तैयार, हम लोग सेशन की शुरुआत करते हैं, जिसमें आज हम लोग महत्वपूर्ण साइंस के प्रश्नों को देखेंगे और उन सभी प्रश्नों का संपूर्ण विश्लेषण करते हैं। तो एक बार जोरदार तरीके से आप लोग सेशन को शेयर कर देंगे और अपने साथियों के साथ, और उसके बाद जो लोग सेशन को ज्वाइन कर रहे हैं उनसे मेरा रिक्वेस्ट होगा कि आप लोग एक बार सेशन को लाइक कर दें। तो बिना लेट के हम लोग सेशन की शुरुआत करते हैं और आगे बढ़ाते हैं और देखते हैं आज का हमारा पहला क्वेश्चन क्या बोलता है। साथ ही ध्यान देना, पहला क्वेश्चन क्या बोल रहा है कि स्वपोषी पोषण मुख्य रूप से संबंधित है। Autotrophic nutrition is mainly concerned with fungus, protozoa, algae, virus and इनमें से कोई नहीं और एक से अधिक। तो आपको यह बताना है कि ऐसे कौन से समूह है, ऐसे कौन सा जो है जीव है जिसे हम लोग स्वपोषी के रूप में जानते हैं। जैसा कि आपको पता है साथ ही आप लोग ध्यान देना, अगर हम लोग बात करते हैं स्वपोषी के बारे में तो स्वपोषी के बारे में हम लोग बात करते हैं तो यानी कि वैसे जीव जो अपना भोजन, ध्यान देना साथी मैं क्या बोल रहा हूं कि वे वैसे जीव जो अपना भोजन क्या करते हैं तो खुद बनाते हैं, उस प्रकार के, ध्यान देना खुद बनाते हैं, उस प्रकार के जीव को हम लोग किस रूप में, तो स्वपोषी के रूप में जानते हैं। इस बात को आप लोग ध्यान देना। यहां हम लोग बात कर रहे हैं साथ ही ध्यान देना कि स्वपोषी पोषण मुख्य रूप से कौन से संबंधित है। तो याद रखना, अगर हम लोग बात करें कवक के बारे में तो कवक एक ऐसा जीव है मेरे साथी और साथी ध्यान देना कि हम लोग कवक के बारे में बात करते हैं कि कवक एक ऐसे जीव होते हैं जो कि यह जो है यह क्या होते हैं, तो यह जो है स्वपोषी भी होते हैं और स्वपोषी के साथ साथ कुछ ऐसे जो कवक होते हैं जो कि किस रूप में, तो मृतोपजीवी परजीवी के रूप में जानते हैं। तो ध्यान देना, मैं इसको जो है स्वपोषी बहुत कम होते हैं या फिर ना के बराबर होते हैं। उसके बाद जो परजीवी होते हैं, कुछ ऐसे जो होते हैं जिसे हम लोग मृतोप, ध्यान देना इसे हम लोग किस रूप में, तो मृतोपजीवी के रूप में जानते हैं। उसके साथ कुछ ऐसे जीव होते हैं जो मेरे साथ याद रखना जिसे हम लोग किस रूप में, तो सहजीवी के रूप में जानते हैं। यानी परजीवी का मतलब यह हुआ कि अपने भोजन के लिए किसी और जीवों पर आश्रित होते हैं। उसके बाद हम लोग बात करते हैं मृतोपजीवी, यानी अपने भोजन के लिए किसी मरे हुए चीजों पर आश्रित होते हैं। और एक जो होता है सहजीवी, यानी कि यह जो है किसी और जीव के साथ मिलजुल कर अपने काम को कार्य, यानी अपने भोजन को बरकरार करता है। तो ध्यान दें, हम लोग बात कर रहे हैं कि ऐसे कौन से जीव हैं जिससे स्वपोषण, प्रोटोजोआ के बारे में बात करते हैं साथ ही, तो याद रखना प्रोटोजोआ भी क्या होता है, तो एक प्रकार का परजीवी के रूप में जाना जाता है। इस बात को भी आप लोग याद रखना। जबकि हम लोग शैवाल के बारे में बात करते हैं, आपको पता होगा एक शैवाल है जिसका नाम है नील हरित शैवाल, जिसे हम लोग किस रूप में, तो नील हरित शैवाल के रूप में जानते हैं। और याद रखना ये जो नील हरित शैवाल है ये हरा इसलिए है क्योंकि इसमें एक तत्व पाया जाता है, एक जो है तत्व पाया जाता है जिसे हम लोग किस रूप में, जिसे हम लोग क्लोरोफिल के रूप में जानते हैं।
और क्लोरोफिल जो एक ऐसा पिगमेंट है, ध्यान देना साथी, जो कि किसके अंतर्गत में, तो क्लोरोप्लास्ट, ध्यान देना किसके अंतर्गत में, तो क्लोरोप्लास्ट के अंतर्गत में पाया जाता है। और इसी क्लोरोफिल की उपस्थिति की वजह से यह अपना भोजन खुद बनाते हैं। याद रखना, वैसे जीव जो कि देखने में ग्रीन होते हैं, यानी उनमें क्लोरोप्लास्ट पाया जाता है और क्लोरोफिल पाया जाता है, वे वायुमंडल से कार्बन डाइऑक्साइड और सूर्य के प्रकाश को लेकर अपने भोजन को खुद बनाते हैं, तो उस प्रकार के जीवों को हम लोग स्वपोषी के रूप में जानते हैं। तो याद रखना, यहां हम लोग बात करें स्वपोषी के रूप में, तो यहां जो हमारा जीव है जिसका नाम क्या है, शैवाल, यह एक प्रकार का स्वपोषी जीव होते हैं, इस बात को याद रखना। विषाणु के बारे में बात करते हैं तो ये एक प्रकार के मृतोपजीवी परजीवी जीव होते हैं, इस चीज को भी आप लोग ध्यान देंगे। तो यहां हम लोग बात करेंगे ऐसे कौन से जीव स्वपोषी हैं, ऑटोट्रॉफ हैं, तो यहां हम लोग चर्चा किसके बारे में कर रहे हैं, तो हम लोग जो चर्चा कर रहे हैं शैवाल के बारे में। इसका आंसर आप लोग क्या करोगे, तो इसका आंसर आप लोग सी करना। अगला क्वेश्चन है कि गति का आयामी सूत्र क्या होगा, the dimensional formula of motion is. मेरे साथी हम लोग गति के बारे में बात कर रहे हैं, यानी कि स्पीड के बारे में बात कर रहे हैं, और आपको पता है कि स्पीड बराबर क्या होता है, तो स्पीड बराबर होता है डिस्टेंस अपॉन टाइम, चाल बराबर दूरी बटा में समय होता है। और आपको पता होना चाहिए कि जो भी डायमेंशन निकालते हैं, डायमेंशन निकालने का हमारा में जो मेन बेस होता है वो होता है एम एल टी। और आपको ये बताना है मेरे साथी, आपको ये बताना है कि जो गति है, स्पीड है, इसका डायमेंशन क्या होता है। तो डायमेंशन मेरे साथी याद रखना कि एम एल टी में निकालते हैं, और एम का मतलब होता है मास, एम का मतलब होता है मास, एल का मतलब होता है लेंथ, और टी का मतलब क्या होता है साथी, तो आपको याद रखना टाइम होता है। जैसा कि आपको पता है कि मास को हम लोग हमेशा किसमें, तो मास को हम लोग किसमें, तो केजी में गणना करते हैं, लेंथ को मीटर में गणना करते हैं, और समय को सेकंड में गणना करते हैं। इस बात को आप लोग याद रखना। यहां हम लोग की कहानी हो रही है कि चाल बराबर क्या होता है, तो याद रखना चाल बराबर दूरी बटा समय, जिस दूरी को हम लोग मीटर में और समय को सेकंड में गणना करते हैं। और यहां पे ध्यान देना, अब हम लोग इस मीटर पर सेकंड के हिसाब से क्या करेंगे, अपने इस एमएलटी के फॉर्म में लिखने का प्रयास करेंगे। अब आप लोग बताओ कि मीटर से हम लोग इस तीनों में से क्या गणना करेंगे, तो लेंथ की गणना करेंगे, उसके बाद बटा में सेकंड है यानी टाइम है, तो टाइम की गणना, सेकंड की गणना हम लोग किसमें करते हैं, किस सेकंड में किसकी गणनाएं करते हैं, तो उसमें टाइम की करते हैं। इस बात को आप लोग याद रखना। तो एल अपॉन टी होगा, और इसी टी को हम लोग ऊपर ले जाते हैं तो इसका टी क्या होगा, तो माइनस वन। ध्यान देना यहां पर मास कुछ नहीं है, क्या मास आपको दिख रहा है, नहीं दिख रहा है, इसलिए यहां पर मास के ऊपर, मास के लिए हम लोग क्या करेंगे, तो मास के लिए हम लोग वहां पे जीरो ला देंगे। अब इसको हम लोग जो है लिखने का प्रयास करें तो M L T minus one यह हमारा क्या होता है, तो स्पीड का डायमेंशन होता है साथ ही, इस चीज को डायमेंशन होता है, इस चीज को आप लोग ध्यान देना। अब देखो ऑप्शंस में क्या दे रहा है, M L T minus zero one, M zero L T minus one जो है किसका होता है, तो वो जो है स्पीड का डायमेंशन होता है। हमेशा याद रखना कि जो डायमेंशन निकाला जाता है वो एम एल टी के फॉर्म होता है, जहां एम इंडिकेट करता है मास को, एल इंडिकेट करता है लेंथ को और टी इंडिकेटर इंडिकेट करता है किसको, तो टाइम को करता है। इस बात को आप लोग याद रखेंगे। इसका आंसर क्या करोगे, तो इसका आंसर आप लोग बी करना। अगला क्वेश्चन देखते हैं कि निम्नलिखित में से किसे सेलुलर प्रक्रिया में ऊर्जा मुद्रा के रूप में जाना जाता है। मेरे साथ ही which of the following is known as, which of the following is known as energy, energy currency in cellular process, that is mitochondria, DAP, alveoli, ATP या फिर none of these, uh, more than one। तो आपको बताना है कि किसका, किसका उपयोग निम्नलिखित में से सेलुलर प्रक्रिया के रूप में जो ऊर्जा मुद्रा के रूप में जो प्रयोग किया जाता है किसको जाना जाता है, इसके बारे में आपको बात करना है। जैसा कि आपको पता है सर बोर्ड पीडीएफ अब तक नहीं मिला, बोर्ड पीडीएफ आपको आज टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगा, टेलीग्राम चैनल पे बोर्ड पीडीएफ मिल जाएगा, ठीक है। टेलीग्राम चैनल पर आप लोग को बोर्ड पीडीएफ मिल जाएगा, आप लोग उस बोर्ड पीडीएफ को कर लेंगे, ठीक है। हम लोग बात करें सेलुलर प्रक्रिया में ऊर्जा मुद्रा, आपको पता है कि माइटोकॉन्ड्रिया के अंतर्गत में क्या होती है, तो एनर्जी का निर्माण होता है। मेरे साथ ही याद रखना यही रीजन है कि इस माइटोकॉन्ड्रिया को एक और नाम, और नाम है पावर हाउस ऑफ सेल। इसके किस नाम से, तो पावर हाउस ऑफ सेल के रूप में जानते हैं। और यहीं पर एनर्जी का निर्माण होता है, और वो जो एनर्जी का निर्माण होता है मेरे साथी ध्यान देना किस रूप में, तो एटीपी के रूप में होता है, और इसी एटीपी को यानी करेंसी ऑफ एनर्जी करेंसी के रूप में जाना जाता है। इस बात को आप लोग याद रखना। मेरे साथ ही ध्यान देना एटीपी का प्रूफ होता है एडिनोसिन ट्राइफॉस्फेट, एडिनोसिन ट्राइफॉस्फेट के रूप में इस, इस ट्राइफॉस्फेट के रूप में इसको जाना जाता है। साथ ही इस बात को भी आप लोग याद रखना। और इसी को हम लोग किस रूप में, ऊर्जा मुद्रा के रूप में, करेंसी, एनर्जी करेंसी के रूप में जानते हैं। इस चीज को आप लोग ध्यान देना। इसका आंसर क्या करोगे, तो इसका आंसर आप लोग एटीपी करना। और याद रखना इस माइटोकॉन्ड्रिया के अंतर्गत ही हमारे क्या होते हैं, तो सेलुलर की प्रक्रियाएं होती हैं, यानी सेलुलर रिस्पायरेशन होता है। साथ ही इस बात को आप लोग याद रखना। और याद रखना इसमें किसका विघटन होता है, तो C six H twelve O six का क्या होता है साथ ही, तो C six H twelve O six यानी ग्लूकोज का विघटन होता है। इस बात को भी आप लोग याद रखना। यही रीजन है कि ग्लूकोज को, इस ग्लूकोज को हम लोग किस रूप में, तो याद रखना इससे हम लोग ऊर्जा की, ऊर्जा की जो है किस, ऊर्जा की रॉ मटेरियल ईंधन के रूप में जाना जाता है। इस बात को भी आप लोग याद रखेंगे, ठीक है। तो याद रखना ग्लूकोज का विघटन होता है, और आपको पता है कि C six H twelve O six का जो विघटन होता है वो ऑक्सीजन के साथ होता है, और इस ऑक्सीजन के साथ जब विघटन होता है तो कार्बन डाइऑक्साइड एच टू ओ और उसके साथ साथ कुछ मात्रा में एनर्जी का निर्माण होता है, और वो एनर्जी किस फॉर्म में होता है, तो एनर्जी जो होता है एटीपी के रूप में। याद रखना ये जो प्रक्रिया हो रही है हमारी कहां पर, माइटोकॉन्ड्रिया के अंतर्गत में, इसलिए इस माइटोकॉन्ड्रिया को हम लोग पावर हाउस ऑफ सेल के रूप में जानते हैं। उसके बाद बात करते हैं मेरे साथ ही याद रखना इस माइटोकॉन्ड्रिया के अंतर्गत में जो जो ये विघटन होता है वो किस प्रोसेस के द्वारा, तो साइकिल को हम लोग किस रूप में, तो क्रेब्स साइकिल के रूप में जानते हैं। इस बात को भी आप लोग याद रखना।
हम लोग एल्वियोली के बारे में बात करते हैं तो एल्वियोली जो कि हमारे लंग्स के अंतर्गत में पाया जाता है, लंग्स यानी कि फेफड़ा के अंतर्गत में पाया जाता है, और इसी एल्वियोली के ऊपर जो है रक्त की पतली पतली केशिकाएं लगी होती हैं, जिसमें जो है हमारे जो कुछ रेड कलर के होते हैं, कुछ ब्लू कलर के होते हैं, तो कुछ जो केशिकाएं लगी होती हैं। और इसी एल्वियोली के अंतर्गत ध्यान देना, इसी एल्वियोली में क्या होता है तो गैसों का आदान प्रदान होता है। ध्यान देना साथी, इसी एल्वियोली के अंतर्गत में क्या होता है तो गैसों का आदान प्रदान होता है। इसलिए इस एल्वियोली को हम लोग लंग्स का यानी कि फेफड़े की किस रूप में तो क्रियात्मक इकाई के रूप में जानते हैं। इस बा-, इस बात को भी आप लोग याद रखना, ठीक है। तो ये सब कहानी आप लोग सारे के सारे जो आप लोग ध्यान से सुन रहे हो याद करना आप लोग, ठीक है, याद रखना आप लोग सारी जो कहानी हम लोग बात कर रहे हैं ना वो सभी आपके इंपॉर्टेंट है एग्जाम के व्यू से, तो आप लोग इस चीज को ध्यान देना, ठीक है। इसका आंसर क्या होगा तो इसका आंसर आप लोग एटीपी करेंगे। अगला क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन सा बंध प्रकृति में सबसे कमजोर होता है। मेरे साथ ही हम लोग बंध के बारे में बात कर रहे हैं और आपको पता है बंध, सर साइंस का पीडीएफ टेलीग्राम में नहीं है, चला जाएगा, साइंस का पीडीएफ टेलीग्राम पर चला जाएगा, सब चला जाएगा, धैर्य बनाइएगा सब चलेगा। हाँ, लेकिन आप लोग सेशन को लाइक तो कर दो एक बार और थोड़ा लोगों के पास शेयर करो भाई, ऐसे थोड़ी होगा, बहुत कम लोग हैं अभी, ऐसे नहीं चलेगा। प्लीज आप लोग से मेरा रिक्वेस्ट होगा, अगर आपको सेशन अच्छा लग रहा है तो एक तो लाइक तो बनता है, और लाइक जब होता है तो साथ ही आप लोग एक बार सेशन को शेयर कर दो और भी साथी के पास शेयर करो और उनको भी बताओ कि देखो केसरी सर जो है ना वो साइंस के महत्वपूर्ण प्रश्नों को लेकर आ गया है, और उन महत्वपूर्ण प्रश्न के साथ उसके अंदर जितने भी विश्लेषण हो रही है वो तो पूछो मत, वो और ज्यादा महत्वपूर्ण होने वाले हैं। आप लोग उससे ज्वाइन करो और जो है अपने एक सीट को सुनिश्चित करो। ईमानदार शिक्षक बनना, बेईमानी वाला शिक्षक नहीं बनना है साथी, ध्यान देना, और ईमानदारी से पढ़ाना भी है, ठीक है। तो ध्यान देना साथी, निम्नलिखित में से कौन सा बंध प्रकृति में कमजोर होता है। मेरे साथी हम लोग बात कर रहे हैं बंध के बारे में, आपको पता होगा कि बंध जो होते हैं हमारे लगभग चार, यानी कि हम लोग मेनली जो है बॉन्ड, बॉन्ड के बारे में बात करते हैं तो तीन होते हैं। एक को हम लोग किस रूप में तो आयनिक बॉन्ड, दूसरे को हम लोग किस रूप में तो कोवलेंट बॉन्ड, और जो तीसरा होता है उसे हम लोग किस रूप में कोऑर्डिनेट बॉन्ड के रूप में जानते हैं। साथ ही इस बात को आप लोग याद रखना। और एक और बॉन्ड होता है जिसे हम लोग किस रूप में तो हाइड्रोजन बॉन्ड के रूप में जानते हैं। किस रूप में जानते हैं तो हाइड्रोजन बॉन्ड के रूप में जानते हैं। याद रखना मेरे साथ ही हम लोग बात कर रहे हैं कि ये जो आयनिक बॉन्ड है, ये जो आयनिक बॉन्ड है ये किसके किसके बीच में तो एक मेटल और नॉन मेटल के बीच में होता है। ये मेटल और नॉन मेटल के बीच में होता है, जिसमें इलेक्ट्रॉन का, ध्यान देना, मेटल के द्वारा इलेक्ट्रॉन का त्याग किया जाता है, जबकि नॉन मेटल के द्वारा इलेक्ट्रॉन का क्या किया जाता है तो ग्रहण किया जाता है। इस बात को आप लोग याद रखना। ध्यान देना, इस यह आयनिक बॉन्ड जो है, इस आयनिक बॉन्ड को सबसे मजबूत यानी कि सबसे जो है स्ट्रॉन्ग बॉन्ड के रूप में जानते हैं। यानी सबसे जो हम लोग बात करते हैं कि जो प्रबल बंध है वो कौन सा है, तो याद रखना उस बॉन्ड को हम लोग किस रूप में तो आयनिक बॉन्ड के रूप में जानते हैं। अब हम लोग बात करें दूसरे बॉन्ड जिसका नाम है कोवलेंट बॉन्ड। मेरे साथ ही याद रखना इसमें इलेक्ट्रॉन का शेयरिंग किया जाता है, इसमें जो है इलेक्ट्रॉन का शेयरिंग किया जाता है। साथ ही इस बात को याद रखना, और इस, इस जो है कोवलेंट बॉन्ड हमेशा नॉन मेटल से नॉन मेटल के बीच में ही होता है। साथ ही इस बात को भी आप लोग याद रखना। याद रखेंगे इस कोवलेंट बॉन्ड में बहुत सारे नॉन मेटल जो है अपने न, किसी नॉन मेटल के साथ अपने बॉन्ड का निर्माण करते हैं। अगर वो बॉन्ड जो है नॉन मेटल के साथ नहीं होता है तो वो क्या करते हैं, अपने ही भाई यानी अपने ही प्रजाति के साथ क्या करते हैं, तो अपने ही प्रजाति के साथ जो है वो अपना इलेक्ट्रॉन का शेयरिंग कर लेते हैं, जिसकी वजह से उनकी जो ऑक्टेट है, उनका जो अष्टक है वो पूरा हो जाता है। एग्जाम्पल के तौर पर हम बात कर रहे हैं मेरे साथी कि क्लोरीन, क्लोरीन की जो बाह्यतम कक्षा है उस बाह्यतम कक्षा यानी कि वैलेंस इलेक्ट्रॉनों की संख्या सात होती है, और ये जो सात है इसको आठ करने के लिए ये क्या करता है, अपने क्लोरीन के साथ ही अपने बैलेंसिंग को बना लेता है। और ध्यान देना इसमें जो है मात्र कितने इलेक्ट्रॉन का, एक इलेक्ट्रॉन का शेयरिंग होता है। और ध्यान देना एक इलेक्ट्रॉन का शेयरिंग होने के पश्चात अब इस क्लोरीन के बारे में बात करते हैं जिसमें भी इलेक्ट्रॉन आठ हो गए और जो दूसरे हो गए इसमें भी कितने आठ हो गए। तो ये इलेक्ट्रॉनिक का शेयरिंग करके जो बॉन्ड बनाया साथी, उस टाइप के बॉन्ड को हम लोग कोवलेंट बॉन्ड के रूप में जानते हैं। और याद रखना ये जो कोवलेंट बॉन्ड है ना, हम लोग किसके बारे में बात कर रहे हैं साथी, कोवलेंट बॉन्ड मेनली जो है तीन टाइप्स के होते हैं, तीन प्रकार के होते हैं, जिसमें से जो अगर जो जो तत्व एक इलेक्ट्रॉन का शेयरिंग करता है उसे हम लोग किस रूप में, तो सिंगल बॉन्ड। जो दो इलेक्ट्रॉन का शेयरिंग करता है उसे हम लोग किस रूप में साथी, तो याद रखना उसे हम लोग डबल बॉन्ड के रूप में जानते हैं। वही हम लोग बात करते हैं जो तीन इलेक्ट्रॉन का शेयरिंग करता है उसे हम लोग किस रूप में, तो ट्रिपल बॉन्ड के रूप में जानते हैं। याद रखना आयनिक बॉन्ड के बाद जो दूसरा जो प्रबल बॉन्ड होता है उसे हम लोग किस रूप में, तो किस रूप में, तो कोवलेंट बॉन्ड के रूप में जानते हैं। इस बात को याद रखेंगे। उसके बाद हम लोग याद करते हैं साथ ही याद रखना कि अगर हम लोग बात करें कि जो सबसे कमजोर वाला बंध है ना, जो सबसे कमजोर वाला बॉन्ड है ना, वो कौन सा होता है, तो हाइड्रोजन बॉन्ड होता है। इस बात को आप लोग याद रखना, हाइड्रोजन बॉन्ड, हाइड्रोजन बंध जो है सबसे कमजोर बंध होता है। साथ ही इस बात को आप लोग याद रखना, जबकि जो सबसे स्ट्रॉन्ग के बारे में बात करें तो कौन सा है, तो आयनिक बॉन्ड है, जिस जो कि मेटल और नॉन मेटल के बीच में होता है। तो ये सब कहानी आप लोग को याद रखना होगा। और याद रखना ये आयनिक बॉन्ड किसके किसके बीच में होता है, उसके बाद कोवलेंट बॉन्ड किसके किसके बीच में होता है, और इन दोनों इन सब में क्या क्या कहानियां होती हैं, इस बात को आप लोग याद रखना। इसके साथ एक और बॉन्ड होता है साथी, उसे हम लोग कोऑर्डिनेट बॉन्ड के रूप में जानते हैं, जिसमें कोई एक तत्व जो है दूसरे तत्व किसे जबरदस्ती क्या करता है, उसके इलेक्ट्रॉन को ग्रहण करता है। याद रखना इस, इस टाइप के जो बॉन्ड होते हैं वहां पर भी इलेक्ट्रॉन का शेयरिंग किया जाता है, लेकिन इलेक्ट्रॉन जो शेयरिंग होता है वो किसी एक तत्व का ही होता है। एग्जाम्पल के तौर पर हम लोग बात करें, अगर अमोनिया अपने हाइड्रोक्लोरिक एसिड के साथ बॉन्डिंग बनाता है तो हाइड्रोजन को अपने जो है नाइट्रोजन के अपने इलेक्ट्रॉनों को जो है हाइड्रोजन को देकर उसके ऑक्टेट को पूरा करता है। यानी याद रखना उसमें जो इलेक्ट्रॉन का शेयरिंग होता है वो सिर्फ एक तत्व का होता है, ना कि दोनों का होता है। तो उस टाइप की बॉन्डिंग को हम लोग कोऑर्डिनेट बॉन्ड के रूप में जानते हैं। ध्यान देना जो सबसे जो कमजोर बॉन्ड होता है साथी उसे हम लोग हाइड्रोजन बॉन्ड, और एक हाँ और एक और बॉन्ड है मेरे साथी याद रखना उसे हम लोग वांडर बोल, वांड बोल्ड बोलते हैं। उसको हम लोग आगे देखते हैं, अगला हमारा क्वेश्चन शायद वही होने वाला है।
ठीक है, अगला क्वेश्चन आप लोग के सामने है। अगला क्वेश्चन है कि आवर्त सारणी के एक समूह में ऊपर जाते समय धातु की गुणवत्ता, while moving up a grow, grow group in the periodic table the quality of the metal क्या होता है साथ ही इसके बारे में आपको बात करना है। तो ध्यान देना, अगर हम लोग बात करते हैं आवर्त सारणी के बारे में, और आपको पता है कि आवर्त सारणी के जनक के रूप में किसको जाना जाता है, तो जल्दी से कमेंट बॉक्स में बिना लेट किए हुए आप लोग बताओगे कि आवर्त सारणी के जनक कौन है, आवर्त सारणी के जनक कौन है, इसके बारे में बता रहा सर समझ में नहीं आया, समझ में आएगा। कल हम जो है पेड क्लास में, अपने पेड क्लास में रासायनिक बंध कोई पढ़ेंगे तो आप लोग उसको बनाइएगा, ठीक है। चलो ध्यान देना, हम लोग आवर्त सारणी के बारे में बात कर रहे हैं मेरे साथी, तो ये ध्यान देना आवर्त सारणी जो है इसके जो जनक है वो किसको माना जाता है, तो एक वैज्ञानिक है जिस वैज्ञानिक का नाम है मेंडलीफ। इस मेंडलीफ नामक वैज्ञानिक के द्वारा आवर्त सारणी को उत्पादित किया, आवर्त सारणी को प्रस्तुत किया गया था, इसलिए आवर्त सारणी के जनक मेंडलीफ को माना जाता है। लेकिन इनकी जो आवर्त सारणी थी इसमें अगर बात करें कि इसमें जो ग्रुप थे, ग्रुप की संख्या कितनी थी, तो याद रखना सात था, सॉरी आठ था। और वही हम लोग बात करते हैं मेरे साथी आवर्त के बारे में, तो इनमें आवर्तों की संख्या कितनी थी, तो सात थी, इस बात को आप लोग याद रखना। लेकिन इनकी जो आवर्त सारणी थी मेरे साथी याद रखना, इसमें जो भी तत्वों को सजाया गया था वो किसके क्रम, किसके आधार पर, तो परमाणु द्रव्यमान के आधार पर, परमाणु द्रव्यमान के आधार पर सजाया गया था, इस बात को आप लोग याद रखना। जिसमें उन्होंने सभी तत्वों को परमाणु उनके बढ़ते हुए परमाणु द्रव्यमान के आधार पर बांटा था, और जो लास्ट ग्रुप था उस लास्ट ग्रुप में उन्होंने तीन तीन, तीन तीन जो तत्वों को एक साथ रखने का निर्णय लिया। लेकिन ध्यान देना कि उस समय बहुत कम से तत्वों को खोजे गए थे और इनके द्वारा जो खाली स्थान छोड़ा गया था उसमें उस तत्व को नहीं भरा गया, इसलिए इनका जो आवर्त सारणी था फ्लॉप कर गया। तो इन्हीं के आवर्त सारणी को मॉडिफाइड कर कर, इन्हीं के आवर्त सारणी को मॉडिफाइड कर कर एक वैज्ञानिक आते हैं जिस वैज्ञानिक का नाम है मोसले। ध्यान देना, इन्हें मेंडलीफ के मौसा जी लोग बोलता है, लेकिन नहीं, ये मोसले हैं जिन्होंने इस आवर्त सारणी को क्या किया, तो मॉडिफाइड किया और उससे नाम दे दिया आधुनिक आवर्त सारणी। ध्यान देना, इस आधुनिक आवर्त सारणी के अंतर्गत में अगर हम लोग बात करें कि टोटल आवर्त की संख्या इनके द्वारा कितनी बताया गया था, तो सात। वही हम लोग बात करते हैं इनके अंदर जो ग्रुप की संख्याएं थी, जो समूह था, उसकी संख्या को बढ़ाकर आठ से कितना कर दिया गया, तो अठारह कर दिया गया। इस बात को आप लोग याद रखना। उसके बाद साथ ही याद रखना, मोसले ने क्या किया था आधुनिक आवर्त सारणी को, और इस आधुनिक आवर्त सारणी में जितने भी तत्वों को उन्होंने सजाया था वो किस आधार पर, तो उन्होंने परमाणु क्रमांक के आधार पर, यानी कि जहां पर जिस तत्व को रखा जाएगा वो जो है परमाणु क्रमांक उसके वही होंगे, इस चीज को आप लोग ध्यान देना। उसके साथ एक चीज और याद रखेंगे मेरे साथी कि परमाणु क्रमांक ही उस तत्व के प्रोटॉन तथा इलेक्ट्रॉन की संख्या को प्रदर्शित करता है, प्रोटॉन तथा या इलेक्ट्रॉन की संख्या को क्या करता है, तो बताता है मेरे साथी। अगर हम लोग बात करें कि हाइड्रोजन का एटॉमिक नंबर वन होता है, यानी उसमें प्रोटॉनों की संख्या भी वन और इलेक्ट्रॉन की भी संख्या कितनी होती, तो वन होता है। इस बात को आप लोग याद रखना। तो ये सब जो कहानी है ना, ये सारी की सारी कहानी जो है मेरे साथी, वो किसके बारे में, तो आधुनिक आवर्त सारणी में था। जिस आवर्त सारणी में कोई जो समूह, अगर समूह के बारे में बात करते हैं, उस समूह में ऊपर से नीचे जाएंगे, नीचे से ऊपर जाएंगे, तो क्या-क्या कंडीशंस होंगे उसके बारे में हम लोग बात करते हैं। तो याद रखना कि अगर हम लोग किसी आवर्त सारणी में नीचे से ऊपर जाते हैं, कहां से कहां, तो नीचे से ऊपर जाते हैं, तो जो धातुओं की प्रवृत्तियां होती हैं वो घटती हैं। इस बात को आप लोग याद रखना। क्या होती है साथी, तो धातुओं की जो प्रवृत्तियां होती हैं वो डिक्रीज करती हैं, डिक्रीजेज होती हैं, इस बात को आप लोग याद रखना। उसके साथ अगर हम लोग बात करें इलेक्ट्रोनेगेटिविटी के बारे में, तो ऊपर से नीचे जाने पर हमारी इलेक्ट्रिविटी ऊपर से नीचे कहां जा रहे हैं, ऊपर, नीचे से ऊपर जा रहा था ना आवर्त सारणी के समूह में ऊपर जाते समय, तो ये नीचे से जब ऊपर जाएगा तो डिक्रीज करेगा, लेकिन ध्यान देना जब ऊपर से नीचे आएंगे तो हमारी इलेक्ट्रोनेगेटिविटी होती है वो भी क्या करती है, तो डिक्रीज करती है। और जब इलेक्ट्रोनेगेटिविटी डिक्रीज करेगा तो पॉजिटिविटी क्या होगी, इंक्रीज करती है। इस बात को आप लोग ध्यान देना। तो ये सब हमारे क्वेश्चंस है, ये सारे के सारे हमारे क्वेश्चंस हैं, आप लोग इसको ध्यान देना। और हाँ प्लीज, आपको अच्छा लग रहा है क्या, तो एक बार सेशन को लाइक तो बनता है ना, जल्दी से लाइक। देखो बहुत कम लोग लाइक है, क्यों अच्छा नहीं लग रहा है क्या, या फिर चलो अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन क्या बोल रहा है साथी, ध्यान देना। अगला क्वेश्चन बोल रहा है, अगला क्वेश्चन है कि मानव शरीर में कौन सा अंग शरीर के संतुलन को बनाए रखता है। बहुत ही मजेदार क्वेश्चन है और बहुत ही लाजवाब क्वेश्चन भी इसको बोल सकते हैं। तो साथ ही आप लोग इसका आंसर बताओगे कि which organ in the human body helps in maintaining the balance of the body, helps in maintaining the balance of the body. साथ ही इस चीज को आप लोग ध्यान देना। सर हिंदी में, ए क्या हिंदी में डिक्रीज मतलब क्या, डिक्रीज में घटता है, ऊपर से नीचे जाएंगे तो भी इलेक्ट्रोनेगेटिविटी घटेगा, क्या बात है भाई। सर हिंदी, अब उसको हिंदी में डिक्रीज को हिंदी में क्या, अब ज्यादा से ज्यादा क्वेश्चन कराया सर जी, अब टाइम बहुत कम है जी। बिल्कुल आर के राज, आपकी जो सजेशंस है उस सराखों पे कल से हम जो है इस क्वेश्चन को और बढ़ा देंगे। चलो अगला क्वेश्चन आप लोगों के सामने है मेरे साथ ही ध्यान देना। मानव शरीर में कौन सा अंग शरीर के संतुलन को बनाए रखने का काम करता है? तो कुछ लोग का आंसर हार्ट आ रहा है, दिल। अरे दिल का काम क्या है? दिल का एक ही को काम है कि रक्त को पंप करना या धड़कना उसका काम होता है, ना कि दिल में किसी को रखना। ये जो बिल्कुल गलत बात है कि हम तुमको दिल में रख लें, ना ना ना, दिल का एक ही को काम है कि दिल को धड़कना, ठीक है। यानी दिल जब धड़कता है तो जो ब्लड को पंप करता है, और ब्लड पंप करता है तो वही ब्लड हमारे शरीर में दौड़ता है, जिससे हम लोग परिसंचरण तंत्र के रूप में जानते हैं। तो इस चीज को ध्यान देना, अगर कोई बोलता है कि हम तुमको दिल में रखे हैं तो बेवकूफ बना रहा, पगला है, क्या है तो पगला है। तो ध्यान देना, हार्ट का एक ही काम है मेरे साथी, यह क्या करता है तो यह रक्त को पंप करता है।
इसका एक ही को काम है, यह रक्त को पंप करता है, इस बात को आप लोग याद रखना। जिगर के बारे में बात करें, लीवर के बारे में, आपको पता है कि हमारे शरीर की जो सबसे बड़ी ग्रंथि है, हमारे शरीर की सबसे बड़ी ग्रंथि के बारे में बात करते हैं तो कौन सा है, तो लीवर है। कान, मेरे साथ ही आपको पता होगा कि हमारे कान जो है बाहर की तरफ, जो कान की बाहर का जो पार्ट होता है ना, जिसे हम लोग चश्मा का स्टैंड बोलते हैं, वो एक प्रकार का पिन्ना, उसे हम लोग पिन्ना कहते हैं। और याद रखना, ये पिन्ना जो है हमारे बॉडी को संतुलन करने का काम करता है। हमारा साइंस बोलता है कि पिन्ना जो है बॉडी के संतुलन को काम करता है, इस चीज को भी आप लोग ध्यान देना। तो याद रखना, क्वेश्चन पूछ रहा है कि मानव शरीर का अंग कौन सा है जो कि शरीर के संतुलन को बनाए रखने में मदद करता है, तो वो हमारा कौन है, तो कान है। आपको पता होगा मेरे साथी, आपको याद होगा कि कान में हमारे कितनी हड्डियां पाई जाती हैं, तो एक कान में तीन गो, तो दोनों कान में छह गो, और छह हड्डी यानी कि तीन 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 हड्डियां कौन कौन सी, तो एक हड्डी है जिसको हम लोग इनकस के रूप में जानते हैं, दूसरी हड्डी को हम लोग किस रूप में, तो मैलिस के रूप में जानते हैं, और जो तीसरी हड्डी होती है उसे हम लोग किस रूप में, तो स्टेपीज के रूप में जानते हैं। याद रखना, हमारे शरीर की जो सबसे छोटी हड्डी है, हमारे शरीर की, और बात करते हैं सबसे छोटी हड्डी कौन सी है, तो उस हड्डी को हम लोग किस रूप में, तो स्टेपी के रूप में जानते हैं। इस बात को आप लोग याद रखेंगे, अरे याद तो रखना पड़ेगा ही, और क्यों नहीं याद रखेंगे, तो ध्यान देना, ये जो हमारी हड्डियां, कान में हड्डी की संख्या छह होती है, इस बात को भी आप लोग याद रखना। उसके बाद जीभ के बारे में बात कर रहे हैं, तो आपको पता होगा टंग बोले जीभ, तो जीभ, जीभ जो है एक प्रकार की हमारे भोजन की जो पाचन की क्रियाएं होती है ना, उस पाचन में सहायता, चबाने में सहायता करता है। अरे भोजन को इधर उधर करने का काम कौन करता है, जीभ करता है। उसके बाद भोजन के स्वाद को ऑब्जर्व करने का काम हमारे इस जीभ का ही होता है। इस बात को भी आप लोग याद रखना। इसका आंसर आप लोग सी करोगे। अगला क्वेश्चन देखते हैं, केचुआ अपने खाली स्थान के द्वारा शोषण करता है। मेरे साथ ही याद रखना, earthworm respires through its lungs, eye, skin, clone या फिर इनमें से कोई नहीं। तो सब लोग इसका आंसर बताना। और हां ध्यान देना, केचुआ को किस जगत के, किस संघ के अंतर्गत में रखा जाता है, तो जो संघ है, जिस संघ का नाम है एनालिडा। मेरे साथ ही याद रखना, इस यही केचुआ जो है हमारी मिट्टी की उर्वरता को बढ़ाता है, इसलिए इस केचुआ को हम लोग किसान का मित्र के रूप में जानते हैं। यही वो केचुआ है जिसके हृदय में, साथ ही याद रखना, जिसके हृदय में चार जोड़ी कच होते हैं। चार जोड़ी बोले तो आठ, चार जोड़ी बोले तो आठ कच होता है मेरे साथी। इस चीज को भी आप लोग याद रखना। यह वही कछुआ है मेरे साथ, केचुआ है मेरे साथी, याद रखना। ये जो है एक प्रकार के उभयलिंगी, द्विलिंगी होते हैं। इन्हें हम लोग किस रूप में, तो इसे हम लोग द्विलिंगी के रूप में जानते हैं। इस चीज को आप लोग ध्यान दें। द्विलिंगी बोले तो ये जो है बाइसेक्सुअल होते हैं, इस चीज को भी आप लोग याद रखना। यह वही केचुआ है मेरे साथी, याद रखना कि जिनकी जो है हम लोग बात करें तो एक भी नेत्र नहीं होते हैं। इनके कितने आंख होते हैं, तो याद रखना इनके एक भी नेत्र नहीं होता है, इस बात को भी आप लोग याद रखना। यह वही केचुआ है मेरे साथी जो कि हम लोग एनालिडा संघ के अंतर्गत में पढ़ते हैं। और याद रखना यह जो केचुआ है, यह जो त्वच, यह जो श्वसन करता है वो कहां से करता है, तो हमारे स्किन के माध्यम से करता है, इस बात को याद रखना। और एक क्वेश्चन पूछता है कि निम्नलिखित में से किस जीव में बंद परिसंचरण तंत्र पाया जाता है। और ऑप्शन में दे देता है केचुआ। तो याद रखना मेरे साथी कि केचुआ एक ऐसा जीव है जिसमें जो है बंद परिसंचरण तंत्र पाया जाता है, यानी ऐसा परिसंचरण तंत्र जिसमें जो है रक्त वाहिनियों के माध्यम से फ्लो करता है, उससे हम लोग बंद परिसंचरण तंत्र के रूप में जानते हैं। इस चीज को आप लोग ध्यान देना। तो ये जो हमारी त्वचा के द्वारा क्या करते हैं, तो श्वसन की क्रिया करते हैं, जबकि लंग्स के माध्यम से हम लोग करते हैं, यानी जितने भी स्तनधारी हैं साथी याद रखना वो जो लंग्स के माध्यम से करते हैं। ठीक है, क्लोम के माध्यम से बात करते हैं, जो मत्स्य जो वर्ग के जीव है उन मत्स्यों के द्वारा, किसके द्वारा, तो क्लोन के माध्यम से किया जाता है, इस बात को याद रखना। अगला क्वेश्चन है कि क्यों वर्षा की बूंदें गोलाकार होती हैं, what is the main reason behind it. ठीक है, तो सब लोग इसका आंसर बताओगे कि वर्षा की जो बूंदें होती है वो क्यों गोल होती है। मेरे साथ ही याद रखना, जब हम लोग पढ़ रहे थे द्रव का यांत्रिक गुण, तो उसमें एक गुण था जिसका गुण का मतलब ही था, जिसका गुण का नाम था पृष्ठ तनाव। याद रखना, पृष्ठ तनाव एक द्रव का एक ऐसा गुण होता है जो कि सॉरी जो कि द्रव के तत्व, जो द्रव के परमाणु होते हैं उन सबको क्या करता है, अट्रैक्ट करने का काम, यानी एक दूसरे की तरफ खींचने, आकर्षित करने का काम करता है। और याद रखना, यानी कम से कम क्षेत्रफल को घेरने की प्रवृत्तियां रखती है वो कौन है, तो पृष्ठ तनाव, सरफेस टेंशन है। और हां याद रखना, उसी सरफेस टेंशन की वजह से जो वर्षा की बूंद होती है, ओस की जो बूंदें होती है वो गोल गोल हो जाती है, इस बात को आप लोग याद रखना। इसका आंसर क्या करोगे कि जल में पृष्ठ तनाव होता है, सो that वो उसकी जो बूंदें होती हैं वो क्या होती है, तो गोल गोल हो जाता है मेरे साथी, इस बात को याद रखना। पृष्ठ तनाव के कारण ही हमारे जो गर्म सूप होते हैं, पृष्ठ तनाव के कारण ही जो गर्म सूप होता है वो हमें स्वादिष्ट लगता है। ऐसा क्यों? क्योंकि जैसे ही हम लोग द्रव के ताप को बढ़ाते हैं, ध्यान देना साथी, जैसे हम लोग द्रव के ताप को बढ़ाते हैं, हम वहां पे हमारा जो पृष्ठ तनाव होता है, वो जो पृष्ठ तनाव होता है वो क्या होता है, तो कम हो जाता है। इस चीज को आप लोग ध्यान देना, जिसकी वजह से जो गर्म सूप होता है वो हमारे जीभ के चारों तरफ फैल जाता है, और चारों तरफ फैलने की वजह से चारों तरफ की जो स्वादें होती हैं वो हमको एहसास होती है। उसके साथ याद रखना, ये वही पृष्ठ तनाव है जिसकी वजह से अगर कोई सेविंग ब्रश को पानी से निकाला जाता है, लड़कियाँ नहाकर बाहर निकलती तो उनके बाल आपस में चिपके होते हैं, क्योंकि जल के अणुओं के बीच में एक आकर्षक बल लगता है। साथ ही इस चीज को आप लोग ध्यान देना। तो ये सभी के सभी कहानी जो है हमारे पृष्ठ तनाव के हैं। पृष्ठ तनाव एक ऐसी भौतिक गुण है, एक ऐसा यांत्रिक गुण है जिसमें जल के अणुओं को अपने एक दूसरे को आकर्षित करने का काम करता है, यानी कि यह कम से कम क्षेत्रफल करने की प्रवृत्ति को रखता है। इस बात को आप लोग ध्यान देना। तो इसका आंसर क्या करोगे साथी कि जल में पृष्ठ तनाव होता है, सो सो जो है रेन ड्रॉप्स क्या होता है, स्फेरिकल इन शेप होते हैं। इस बात को आप लोग याद रखना। अगला क्वेश्चन है कि रिस्पायरेशन निम्नलिखित में से किस अभिक्रिया, respiration is a reactions of which of the following. First option है संयोजन अभिक्रिया, वियोजन, उष्माक्षेपी, उष्माशोषी, या इनमें से कोई नहीं। मेरे साथ ही जो भी रिएक्शंस दिए गए हैं उन सभी के सभी रिएक्शंस आपको फिर मिलेंगे। कुमार मुकेश पेड बैच के अंदर मेरा कमेंट एक्टिवेट कर दीजिए सर। जी बिल्कुल हो जाएँगे, अगर आप कुछ किए होंगे तब तो आपका डीएक्टिवेट किया गया है।
ठीक है, हो जाएंगे। आप इसी तरह कॉपी पेस्ट यहां पे कर रहे हैं तो कहीं यहां पर भी आप ब्लॉक हो जाए तो फिर आप कहां करिएगा, फोन करते रहिएगा, हम उठाएंगे नहीं। चलिए अगला क्वेश्चन आप लोग के सामने है। हाँ, लड़कों के बाल भी चिपके होते हैं, ए लड़कों के बाल छोटी छोटी होता है, ये ऐसे ऐसे करोगे पूरा निकल जाएगा, पानी पानी निकल जाएगा। चलो अगला क्वेश्चन आप लोग के सामने है कि रिस्पायरेशन किस प्रकार की अभिक्रिया। मेरे साथ ही जब हम लोग पढ़ेंगे रासायनिक अभिक्रिया तो याद रखना रासायनिक अभिक्रिया कई प्रकार का होता है। एक संयोजन अभिक्रिया है जिसमें दो तत्व मिलकर एक नए कंपाउंड का निर्माण करता है, जो उसका उत्पाद कि कोई एक बनाता है उससे हम लोग संयोजन कहते हैं। जैसे हम लोग बात करते हैं कार्बन और सीओ, कार्बन और ऑक्सीजन जुड़ते हैं तो CO2 का निर्माण किए, तो ये जो दो तत्व मिले और एक यौगिक का निर्माण किया, तो इस प्रकार के रिएक्शंस को हम लोग कॉम्बिनेशन रिएक्शंस के रूप में जानते हैं। याद रखना जब एक तत्व, जब एक तत्व हमारे उष्मा के प्रभाव से या फिर जो है उष्मा के प्रभाव से या फिर सूर्य के प्रकाश के प्रभाव से या फिर विद्युत धारा के प्रभाव से अलग होते हैं, यानी एक कंपाउंड अलग होकर दो या दो से अधिक तत्वों का निर्माण करता है, तो उस प्रकार के रिएक्शंस को हम लोग डिकम्पोजिशन रिएक्शन यानी वियोजन की अभिक्रिया करते हैं। जैसे हम लोग बात करते हैं AgBr, AgBr2 मेरे साथ ही सिल्वर ब्रोमाइड, जब इसके ऊपर सूर्य का प्रकाश पड़ता है तो ये Ag अलग हो जाते हैं और Br अलग हो जाता है, तो इस प्रकार का जो रिएक्शंस होता है उसे हम लोग डिकम्पोजिशन रिएक्शन यानी वियोजन अभिक्रिया के रूप में जानते हैं। तीसरा रिएक्शन मेरे साथ ही उष्माक्षेपी, यानी वैसा रिएक्शन जो कि एक वैसी अभिक्रिया जो रिएक्शंस के पश्चात उष्मा का निकाल, उष्मा का जो है उष्मा को क्या करता है तो मुक्त करता है, उस प्रकार की अभिक्रिया को हम लोग किस रूप में, तो उस प्रकार की अभिक्रिया को एक्सोथर्मिक उष्माक्षेपी अभिक्रिया के रूप में जानते हैं। और लेकिन याद रखना कि जो उष्मा की जरूरत पड़ता है जिस अभिक्रिया में, उसमें उष्माशेषी कहते हैं। अब तो चारों कंडीशन मैंने बता दिया और आपको बताना रिस्पायरेशन। मेरे साथ ही आपको पता होगा कि C six H twelve O six जब ऑक्सीजन के साथ अभिक्रिया करता है तो याद रखना ये CO2 के साथ साथ H2O और उसके साथ साथ ये क्या करता है, तो ये जो कुछ मात्रा में एनर्जी यानी एटीपी का निर्माण करता है। और आपको पता है कि H2O एक गर्म गैस है और इस गर्म गैस को क्या कर रहा है, तो इस गर्म गैस को मुक्त करता है, यानी यहां पर यह क्या कर रहा है, एक एक्सोथर्मिक रिएक्शन को शो कर रहा है, इसलिए इसे हम लोग उष्माक्षेपी अभिक्रिया के रूप में जानते हैं। इसे हम लोग किस रूप में, तो उष्माक्षेपी। उसके साथ साथ हम बोल सकते हैं कि पेट्रोल का दहन, कोयले का दहन, ये सारे के सारे क्या है, तो उष्माक्षेपी अभिक्रिया है। इस चीज को आप लोग ध्यान देना, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला है कि मानव नेत्र के किस भाग में वस्तु का प्रतिबिंब बनता है। In which part of the human eye is reflected of an object form. सबको आपको बताना है कि किस पार्ट में जो है प्रतिबिंब का निर्माण होता है, इसके बारे में आपको बताना है। डी नंबर ऑप्शन समझे, जिस अभिक्रिया में उष्मा की जरूरत होती है अभिक्रिया को कराने हेतु, उससे हम लोग उष्मा शोषी अभिक्रिया कहते हैं, ठीक है। अगला क्वेश्चन आप लोगों के सामने, एक बार प्लीज मेरे साथी आप लोग सेशन को एक बार लाइक कर देना जोरदार तरीके से, ठीक है। अगला क्वेश्चन है कि मानव नेत्र के किस भाग, मेरे साथ ही याद रखना मानव नेत्र में जो प्रतिबिंब का निर्माण होता है, वो जो होता है हमारे रेटिना के ऊपर होता है। इसका आंसर क्या करोगे? रेटिना। और जो हम लोग बात करते हैं इस प्रतिबिंब के बारे में, ध्यान देना, हम लोग बात करते हैं इस प्रतिबिंब के बारे में, तो इस जो प्रतिबिंब है इसकी जो प्रवृत्तियां होती हैं, इस प्रतिबिंब की जो प्रवृत्तियां होती हैं वो क्या होता है? तो सबसे पहले हम लोग बात करते हैं उल्टा होता है। ये क्या होता है साथी? तो उल्टा होता है और वस्तु से क्या होगा? तो वस्तु से छोटा होता है। इस चीज को भी आप लोग याद रखना। तो ये जो प्रवृत्तियां हमारी होती हैं प्रतिबिंब की होती हैं, और ये प्रतिबिंब का निर्माण कहां होता है? तो रेटिना के ऊपर होता है। इस बात को आप लोग याद रखना। जब हमारे रेटिना के ऊपर, यानी कि जब हमारे लेंस के अंतर्गत में कुछ कमियां, यानी कुछ कॉर्निया के अंतर्गत में कुछ प्रॉब्लम्स होते हैं, तो कभी-कभी हमारे रेटिना के आगे ही इमेज बन जाता है, जिसे हम लोग निकट दृष्टि दोष, और कभी-कभी निकट हो, पीछे होता है तो उसे हम लोग दूर दृष्टि दोष के रूप में जानते हैं। ठीक है, इस चीज को आप लोग ध्यान देना। इसका आंसर क्या करोगे? तो रेटिना करेंगे। अगला क्वेश्चन है कि निम्नलिखित जंतु ऊतकों में से कौन सा ऊतक हार्मोन और ऊष्मा का परिवहन करता है और जल संतुलन को बनाए रखता है? Which of the following animal tissue transports hormones and heat and maintain water balance? आपको बताना है। सर आज का क्लास इजी लग रहा है। अच्छा, आप पढ़ लिए हैं, आपको पता है सारे क्वेश्चंस जवाब। देखिए इजी कब लगते हैं? जब आपको क्वेश्चंस याद है, जब आपको क्वेश्चंस पते होते हैं तब आपको इजी लगता है। जब क्वेश्चन पता ही नहीं है तो टफ लगेगा। हाँ, मिलेंगे एक दो क्वेश्चंस के साथ, फिर मिलेंगे कि वो इसका आंसर क्या होगा। अगला क्वेश्चन है मेरे साथी आप लोग के सामने, ध्यान देना कि कौन सा ऐसा ऊतक है। मेरे साथी मेरे आपको पता होगा कि हमारे जो जंतु, हम लोग जंतु हैं, उस जंतु में जो है जो उत्तक होते हैं मेनली चार प्रकार के पाए जाते हैं। जो चार प्रकार के उत्तक होते हैं कौन कौन से होते हैं? तो एक जो है उपकला उत्तक, एक जो कौन सा उत्तक है उपकला है, उसके बाद पेशिया है, उसके बाद जो एक उत्तक होता है मेरे साथ जिसे हम लोग संयोजी उत्तक के रूप में जानते हैं, और एक होता है नर्व टिश्यू। ध्यान देना, हमारे शरीर में जो हार्मोन और उष्मा का जो संश्लेषण करता है वो किसके द्वारा? तो ये जो हमारा उत्तक है जिसे हम लोग ब्लड के रूप में जानते हैं। और ब्लड एक प्रकार का क्या है साथी? तो ब्लड एक प्रकार का संयोजी उत्तक है, इस बात को आप लोग याद रखना। यानी आपको पता है कि हमारा जो रक्त है, रक्त एक प्रकार का क्या है? तो यह जो एक प्रकार का तरल संयोजी उत्तक है, इस बात को आप लोग ध्यान देना। रक्त एक प्रकार का क्या है? तो तरल संयोजी उत्तक है, इस बात को आप लोग ध्यान देना। और यह हमारे शरीर की वाटर बैलेंस को भी क्या करता है? तो मैनेज करता है, उसके साथ साथ हार्मोन और उष्मा का परिवहन भी करता है। इसका आंसर आप लोग क्या करोगे? तो इसका आंसर आप लोग ब्लड करना। और आपको पता है कि ब्लड की मात्रा हमारे जो शरीर में वो पांच से छह लीटर होता है, जबकि हम लोग बात करते हैं कि महिलाओं में जो ब्लड की मात्राएं होती हैं वो कितनी होती हैं? तो पुरुषों की अपेक्षा हाफ लीटर क्या होता है? तो हाफ लीटर कम होता है। और आपको पता होगा कि पुरुषों का, पुरुषों की अपेक्षा महिलाओं में हाफ लीटर कम क्यों होता है? क्योंकि वो पी सके, तब तो अपने आप को बैलेंस कर सकती है। इस चीज को ध्यान देना। तो ध्यान देना कि महिलाओं में पुरुषों के अपेक्षा हाफ लीटर ब्लड कम होता है। उसके बाद हम लोग बात करते हैं इस ब्लड के मुख्य दो अवयव होते हैं। इस दो अवयव में कौन-कौन से अवयव हैं, तो एक जो अवयव है जिसको हम लोग किस रूप में, तो प्लाज्मा के रूप में, और एक जो अवयव है जिसको हम लोग किस रूप में, तो कणिकाएं के रूप में जानते हैं। याद रखना प्लाज्मा जो हमारे ब्लड का लगभग कितना परसेंट, तो 55%, वही कणिकाएं जो होती हैं 45% पाई जाती हैं। और इस कणिकाओं के तीन पार्ट होते हैं, एक को हम लोग आरबीसी, दूसरे को डब्ल्यूबीसी और तीसरे को किस रूप में, तो प्लेटलेट्स के रूप में जानते हैं। इस बात को आप लोग याद रखना। तो ये सब कहानी जो है ना हमारे ब्लड की है, और ब्लड एक प्रकार का तरल संयोजी ऊतक है जो हमारे शरीर में हार्मोन तथा ऊष्माओं का परिवहन करता है और साथ ही वाटर बैलेंस, वाटर को भी बैलेंस करता है। इसका आंसर क्या करोगे, तो इसका आंसर आप लोग सी करना। अगला क्वेश्चन है, यदि एक वस्तु दोनों सिरों से पकड़कर खींची जाती है तो उस पर लागू बल को क्या कहा जाता है। If an object is pulled by holding it, it from both ends, the force applied to it is called, उसको हम लोग क्या कहते हैं। चलिए सब लोग इसका आंसर बताओगे। हाँ ठीक है, इरशाद अमन आपको बहुत पता है, लगता है कि आपने, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन है कि यदि एक वस्तु को, मान लो कि कोई एक वस्तु है, अगर एक वस्तु है और इसको दोनों तरफ से दोनों एंड्स को पकड़ के हम लोग क्या कर रहे हैं, एक बल लगाकर खींच रहे हैं, तो इस वस्तु में एक बल उत्पन्न होता है जिस बलों को हम लोग किस रूप में, तो तनाव बल यानी टेंशन फोर्स के रूप में जानते हैं। ध्यान देना, इस फोर्स को हम लोग किस रूप में, तो टेंशन फोर्स के रूप में जानते हैं। इसका आंसर क्या होगा, इसका आंसर आप लोग डी होगा। आपको साथ ही पता होगा कि वेग के बारे में अगर बात करते हैं तो वेग जो है ये क्या है, तो यह एक प्रकार की सदिश राशि है। ये आपको तो पता है कि वेग जो है एक प्रकार की सदिश राशि है, और वेग बराबर क्या होता है, तो वेग बराबर होता है विस्थापन बटा समय। ध्यान देना, विस्थापन के दर को ही हम लोग, विस्थापन के दर को ही हम लोग किस रूप में, तो वेग के रूप में जानते हैं। इस बात को याद रखना, जो कि एक प्रकार की सदिश राशि है। घर्षण, फ्रिक्शन के बारे में बात करते हैं मेरे साथी, जो कि हमारे दैनिक जीवन के लिए बहुत ही लाभदायक एक बल होता है, जिसे हम लोग फ्रिक्शन के रूप में जानते हैं। और याद रखना, ये जो फ्रिक्शन होता है यह हमेशा गति के विरुद्ध काम करता है, इस बात को आप लोग याद रखना। यह जो है हमेशा गति के विरुद्ध कार्यरत होता है, इस बात को भी आप लोग विरुद्ध कार्यरत होता है, इस बात को भी आप लोग ध्यान देना। याद रखना, फ्रिक्शन हमारे शरीर में बहुत ही अच्छा, सॉरी, बहुत ही जरूरी होता है। अगर फ्रिक्शन नहीं होगा तो हम लोग कहीं भी चल फिर नहीं पाएंगे। तो याद रखना, इसी फ्रिक्शन की वजह से जो है हम लोग कहीं चल फिर भी पाते हैं, जो कि गति के हमेशा विरुद्ध कार्यरत होता है। संवेग के बारे में बात करते हैं मेरे साथी, तो याद रखना किसी, किसी वस्तु का द्रव्यमान और जो उसके वेग होते हैं उनके गुणनफल को हम लोग किस रूप में, तो संवेग के रूप में जानते हैं। इस बात को आप लोग याद रखना। खिंचाव, टेंशन यानी कि टी, इसको हम लोग टी से इंडिकेट करते हैं और टी बराबर क्या होती है, तो एम जी होता है साथी। इस बात को भी आप लोग याद रखना। तो यह जो बल लगता है किसी भी दो बॉडी के अगर अंत से, एंड से अगर उसको हम लोग खींचने का काम करते हैं, बल लगाकर एक दूसरे की तरफ खींचते हैं, तो वहां पर इस बॉडी के अंतर्गत में क्या होता है, तो टेंशन, तनाव उत्पन्न होता है। इस चीज को अभी आप लोग ध्यान देना। अगला क्वेश्चन है कि मनुष्यों में तृप्ति और प्यास केंद्र मस्तिष्क के निम्नलिखित में से किस भाग में स्थित होते हैं? In humans the the satiety and thirst centers are located in which of the following parts of the brain, that is forebrain, hypothalamus, medulla, optic lobe. किसमें होता है इसके बारे में बताना, ठीक है। चलो सर जी मजा आ रहा है, हाँ ठीक है, मजा आ रहा है तो पढ़ाई करिए, मजा आ रहा है तो पढ़ाई करिए, ठीक है। तो सब लोग इसका ध्यान देना मेरे साथ ही। हम लोग बात कर रहे हैं कि मनुष्यों में तृप्ति और प्यास केंद्र मस्तिष्क के किस केंद्र। आपको पता होगा कि हमारे शरीर के जो मस्तिष्क हैं, हमारे शरीर का एक सबसे बहुत ही जटिल अंग माना जाता है और उस जटिल अंग के जो है तीन पार्ट होते हैं, वो कौन कौन से होते हैं? पहला साथी याद रखना, पहले को हम लोग किस रूप में, तो फोर ब्रेन के रूप में जानते हैं। जो दूसरा जो पार्ट होता है उसे हम लोग किस रूप में, तो मिड ब्रेन के रूप में जानते हैं। जो तीसरा पार्ट होता है मेरे साथी उसको हम लोग किस रूप में, तो हिंड ब्रेन के रूप में जानते हैं। इस बात को आप लोग याद रखना मेरे साथ ही याद रखना, इस फोर ब्रेन के भी तीन पार्ट होते हैं, जिसमें से एक को हम लोग किस रूप में, तो सेरेब्रम के रूप में जानते हैं, जिसे हम लोग हिंदी में प्रमस्तिष्क बोलते हैं। इस बात को आप लोग याद रखना। दूसरा जो होता है मेरे साथी उसे हम लोग किस रूप में, तो हाइपोथैलेमस के रूप में जानते हैं। और जो तीसरा पार्ट होता है उसे हम लोग किस रूप में, तो थैलेमस के रूप में जानते हैं। याद रखना, भूख, प्यास, प्यार, मोहब्बत, गुस्सा, घृणा, हम लोग बात करते हैं किसके बारे में, तो ध्यान देना साथी, अगर कोई भी भूख लगा हो या फिर प्यास लगा हो, किसी से प्यार हो गया हो, किसी के प्रति घृणा हो गया हो, किसी के ऊपर गुस्सा आ गया हो इत्यादि, इस तरह के इत्यादि यानी कि भावनाओं के बारे में बात करते हैं। किसके बारे में, तो भावनाओं के बारे में बात करते हैं। इन सभी के बारे में जो एहसास होता है वो हमारे किसके माध्यम से, तो हाइपोथैलेमस के माध्यम से होता है। इस बात को आप लोग ध्यान देना। उसके बाद थैलेमस के बारे में बात करते हैं मेरे साथी, तो याद रखना यह हमें ठंड तथा गर्म का एहसास कराता है। यह हमारे ठंड तथा गर्म का एहसास कराने का काम थैलेमस के द्वारा होता है। इस बात को भी आप लोग याद रखना। उसके बाद मिड ब्रेन के बारे में बात करते हैं मेरे साथी, इसके भी दो पार्ट होते हैं, एक को हम लोग कार्पोरा और एक को हम लोग पेंडिकल के रूप में जानते हैं। इसको हम लोग कार्पोरा क्वाड्रिजेमिना और जो है सेरिब्रल सेरिब्रल पेंडिकल के रूप में जाना जाता है। इस बात को भी आप लोग याद रखना। उसके बाद बात करते हैं हिंड ब्रेन, जिसके तीन पार्ट होते हैं। कौन कौन सा होता है, तो एक जो पार्ट होता है उसको हम लोग किस रूप में, तो मेडुला ऑफ लंगटा के रूप में जानते हैं, मेडुला ऑफ लंगाटा के रूप में जानते हैं। जो दूसरा पार्ट होता है साथ ही उससे हम लोग पोन्स के रूप में जानते हैं। और जो तीसरा पार्ट होता है उसको हम लोग किस रूप में, तो याद रखना उसे हम लोग अनुमस्तिष्क यानी सेरेबेलम के रूप में जानते हैं। इस बात को भी आप लोग याद रखना। ये जो तीन पार्ट हमारे हिंड ब्रेन के हैं, ऐसे ऐसे जो हमारे याद रखना इन सभी ब्रेन के पार्टों में से जो सबसे जो विकसित पार्ट होता है, याद रखना मेरे साथी, कई बार क्वेश्चन पूछा है कि ब्रेन दिमाग का सबसे विकसित भाग कौन सा होता है, तो उसे हम लोग प्रमस्तिष्क सेरिब्रम के रूप में जानते हैं। उसके बाद बात करते हैं मेरे साथी, उसके बाद हम लोग बात करते हैं पेड बैच के, उसके बाद बात करते हैं मेरे साथी, ये जो प्रमस्तिष्क है, इस प्रमस्तिष्क हमारे पूरी मस्तिष्क का दो बड़ा तीन भाग अकेले छेका हुआ है, इस चीज को भी आप लोग ध्यान देना। इसका आंसर क्या करोगे, तो इसका आंसर आप लोग बी करना। अगला क्वेश्चन है कि पृथ्वी की भूमध्य रेखा पर किसी पिंड के भार की तुलना में ध्रुवों पर पिंड का भार क्या होगा? What will be the weight of the body at the poles as compare to the weight of a body at the earth equator? तो सब लोग इसका आंसर बताना कि हम लोग, ठीक है, तो सब लोग इसका आंसर बताना मेरे साथ ही। हाँ, मेडुला ऑफ लंगाटा, ठीक है, मेडुला ऑफ लंगाटा के रूप में इसको जाना जाता है। तो सब लोग इसका आंसर बताओगे, इसका आंसर क्या होगा? चलिए, तो ध्यान देना मेरे साथी, ये जो भूमध्य रेखा पर किसी पिंड का भार, मेरे साथी आपको पता होगा कि भार के बारे में बात करते हैं तो भार बराबर क्या होता है, तो ये भार बराबर होता है मास, भार बराबर मास इंटू ग्रेविटी होता है, यानी वेट इक्वल टू क्या होता है, तो मास इंटू ग्रेविटी होता है। इस चीज को आप लोग ध्यान देना। और याद रखना जो भी ये जो भार है, ये भूमध्य रेखा हो या फिर ध्रुव हो, ये टोटली डिपेंडेंट होता है हमारे जी के ऊपर, हमारे किसके ऊपर, स्मॉल जी के ऊपर। और आपको पता होगा कि जो स्मॉल जी की वैल्यू की अगर हम बात करें कि मैक्सिमम कहां होती है, तो कहां होगा, तो पोल पे होगा। अगर मैक्सिमम पोल पे होगा तो वहां पे भार भी क्या होगा, तो मैक्सिमम होगा। मेरे साथ ही याद रखना यही रीजन है कि जो ध्रुव है वहां पर किसी वस्तु का भार जो है ज्यादा होता है। वही हम लोग बात करते हैं मिनिमम के बारे में कि मिनिमम स्मॉल जी की वैल्यू कहां होती है, तो याद रखना वो इक्वेटर पे होता है, जिसे हम लोग किस रूप में, तो भूमध्य रेखा के रूप में जानते हैं। इस बात को याद रखेंगे। उसके बाद बात करते हैं मेरे साथी कि जीरो कहां होता है, किसकी वैल्यू, जीरो की जो जी की वैल्यू, तो याद रखना वो पृथ्वी के, वो कहां होता है साथी, वो पृथ्वी के सेंटर यानी पृथ्वी के केंद्र पर होता है। इस बात को भी आप लोग याद रखना। उसके बाद हम लोग बात करते हैं मेरे साथी, अगर हम लोग पृथ्वी के तल से ऊपर या नीचे जाते हैं, अगर पृथ्वी के तल से ऊपर या नीचे जाते हैं तो वहां पर भी स्मॉल जी की वैल्यू क्या होती है, तो घटती है। इस बात को भी आप लोग याद रखना। तो याद रखना मेरे साथी कि ध्रुवों पर पिंड का भार भूमध्य रेखा पर अपने भार से कम होगा, जी बिल्कुल गलत है। उसके बाद ध्रुवों पर पिंड का भार भूमध्य रेखा पर भार के बराबर होगा, यह भी गलत है। ध्रुवों पर पिंड का भार भूमध्य रेखा पर अपने भार से अधिक होगा, इस चीज का आंसर क्या करोगे, तो इसका आंसर आप लोग सी करना। अगला क्वेश्चन है कि खाली स्थान को अक्सर वनस्पति जगत का उभयचर जाना जाता है। मेरे साथी आपको बताना है कि किस जगत को खाल, किस जगत को पादप जगत का उभयचर के रूप में जाना जाता है, इसके बारे में बताना है।
जी बिल्कुल सर, मेरे पेड बैच में कमेंट ठीक है हो जाएंगे कमेंट, ठीक है, आप लोग ध्यान देना, यहां पे इसका आंसर बताना। मेरे साथ हम लोग बात करें वनस्पति जगत, आपको पता है कि वनस्पति जगत के बारे में अगर बात करते हैं तो वनस्पति जगत एक ऐसा जगत है जिसको जो है किस दो संघों में बांटा गया है। एक को हम लोग किस रूप में, तो क्रिप्टोगैम के रूप में जानते हैं, एक को हम लोग किस रूप में, तो क्रिप्टोगैम के रूप में जानते हैं, और एक जो होता है मेरे साथी उसे हम लोग फेनेरोगेम के रूप में जानते हैं। इस चीज को आप लोग ध्यान देना। जो क्रिप्टोगैम के अंतर्गत में तीन पार्ट होते हैं और वो कौन-कौन से पार्ट होते हैं जिसे हम लोग याद रखना, उससे हम लोग किस रूप में, तो एक को हम लोग थैलोफाइटा, ध्यान देना साथी, एक को हम लोग किस रूप में, तो थैलोफाइटा के रूप में जानते हैं। जो दूसरा पार्ट होता है उससे हम लोग किस रूप में, तो ब्रायोफाइटा के रूप में जानते हैं, और जो तीसरा पार्ट होता है उससे हम लोग किस रूप में, तो टेरिडोफाइटा के रूप में जानते हैं। इस बात को आप लोग याद रखना। मेरे साथ ही याद रखना, ये हमारा जंतु ज-, वनस्पति जगत है, जिस वनस्पति जगत में जो पहला होता है थैलोफाइटा, इसको सामान्य रूप से हम लोग किस रूप में, तो शैवाल के रूप में जानते हैं। ब्रायोफाइटा को सामान्य रूप से हम लोग किस रूप में, तो मॉस के रूप में जानते हैं, जबकि टेरिडोफाइटा को सामान्य रूप से किस रूप में, तो फर्न के रूप में जानते हैं। इस बात को आप लोग याद रखना। मेरे साथ ही याद रखना, जो थैलोफाइटा समूह के जो जीव होते हैं ये पूरे के पूरे क्या है, तो जलीय होते हैं, यानी कि जल में पाए जाते हैं। जबकि ब्रायोफाइटा के बारे में बात करते हैं तो ये जल के साथ साथ ये कहां, तो स्थल में भी पाए जाते हैं, इसलिए इसे हम लोग किस रूप में, तो उभयचर के रूप में जानते हैं। साथ ही इस बात को याद रखना, जबकि टेरिडोफाइटा के बारे में बात करते हैं तो एक ऐसे जीव होते हैं जो कि सिर्फ और सिर्फ कहां, तो स्थल पे पाए जाते हैं। याद रखना, उसी में से बताना है, उसी से बताना है मेरे साथी कि किसे जो है पादप जगत के उभयचर के रूप में जाना जाता है। तो आपको दिख गया एक जीव है जिस जीव को हम लोग किस रूप में, एक जगत है जिस संघ को हम लोग किस रूप में, तो ब्रायोफाइटा के रूप में जानते हैं। ये जो ब्रायोफाइटा है जिसे सामान्य रूप से हम लोग मॉस के रूप में जानते हैं, जिसका एग्जाम्पल के बारे में बताओ, एग्जाम्पल के बारे में बताएंगे तो सब लोग इसका आंसर बताओ कि इसका एग्जाम्पल्स क्या होगा। जैसे हम लोग बात करते हैं शैवाल के बारे में, तो जितने भी आप लोग काई देखते हैं ना जल के अंदर, उस सारे के सारे एक प्रकार के शैवाल होते हैं। इस चीज को आप लोग ध्यान देना, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, इसका आंसर क्या करोगे, इसका आंसर है। उसके बाद पहले हम लोग क्रिप्टोगैम के बारे में बात करते हैं। तो याद है इस क्रिप्टोगैम को हम लोग अपुष्पीय के रूप में जानते हैं, यानी एक वैसा पौधा जिसके अंतर्गत पुष्प नहीं होता उसे अपुष्पीय, और एक होता है फेनोरोगैम जिसके अंतर्गत में क्या होता है, तो पुष्प होते हैं, उसे हम लोग किस रूप में, तो फेनोरोगैम के रूप में जानते हैं। ध्यान देना, इस फेनोरोगैम के भी दो पार्ट है मेरे साथ ही याद रखना। हम लोग बात कर रहे हैं किसके बारे में, तो हम लोग फेनोरोगैम के बारे में बात कर रहे हैं। तो इस फेनोरोगैम के भी दो पार्ट होते हैं, जिसमें से एक को हम लोग किस रूप में, तो आवृत बीजी के रूप में जानते हैं। एक को हम लोग किस रूप में, आवृत बीजी, और एक को हम लोग अनावृत बीजी के रूप में जानते हैं। इस चीज को भी आप लोग ध्यान देना। यानी कि ऐसा पादप जिसका बीज पूरा नंगा होता है उसे अनावृत बोलते हैं, और एक ऐसा पादप जिसका बीज पूरा ढका होता है उसे हम लोग आवृत बोलते हैं। इस बात को भी आप लोग ध्यान देना, ठीक है। अगला क्वेश्चन आप लोग के सामने है। अगला है कि ताप बढ़ने के साथ द्रव का पृष्ठ तनाव क्या। अभी जस्ट मैंने इसके बारे में चर्चा किया कि जैसे जैसे ताप, हाँ ठीक है, अरे मेढक बोल रहा, मेढक को पादप नहीं है भाई। हाँ मेढक उभयचर है लेकिन वो जंतु है, मेढक जंतु है, मेढक उभयचर नहीं है। हम लोग स्पाइरोगायरा के बारे में बात करें। स्पाइरोगायरा एक प्रकार का मॉस है, एक प्रकार का ब्रायोफाइटा है, इस चीज को आप लोग ध्यान देना, ठीक है। चलो अगला क्वेश्चन, सर डिस्कशन मत दीजिए। अच्छा डिस्कशन नहीं करना है क्या? सब लोग बताओगे एक बार डिस्कशन नहीं करना तो मैं डिस्कशन नहीं करूंगा। एक बार सब लोग कमेंट कर रहा कि डिस्कशन चाहिए कि नहीं चाहिए। कुछ लोग का कमेंट आ रहा है कि सर डिस्कशन मत दीजिए, क्वेश्चन केवल टिक करते जाइए। तो चलो भाई, कि ताप बढ़ने के साथ द्रव का पृष्ठ तनाव क्या होता है? तो घटता है। द्रव का पृष्ठ तनाव क्या होता है? तो घटता है। इसका आंसर बी करोगे। अगला क्वेश्चन है कि जल का सर्वाधिक अवशोषण आहार नाल के किस भाग में होता है? तो ध्यान देना, जल का जो सर्वाधिक अवशोषण होता है वो आहार नाल के बड़ी आंत में होता है। इस चीज को आप लोग ध्यान देना। इसका आंसर क्या करोगे? तो बड़ी आंत, लार्ज इंटेस्टाइन करना। इस लार्ज इंटेस्टाइन में क्या होता है? तो जल का अत्यधिक अवशोषण होता है, अत्यधिक अवशोषण होता है, ठीक है। चाहिए सर, चाहिए चाहिए, करना है, चाहिए। बहुत लोग का आंसर आ रहा है कि चाहिए। कुछ लोग बोल रहे हैं कि सर डिस्कशन ना कराइए, कुछ लोग बोल रहे हैं कि सर इन, ठीक है। अच्छा आएगा, ई ऑप्शन वाले भी क्वेश्चंस आएंगे, ई ऑप्शंस वाले भी क्वेश्चंस आएंगे। एक्सप्लेन सर, अब बताओ कौन बोला जी, कौन बोला? अब उसको अगर हम खड़ा कर देते इतनी भीड़ में तो क्या होगा उसकी स्थिति, नोच लेगा सब, ठीक है। तो ध्यान देना मेरे साथी, हम लोग बात करते हैं जल का सर्वाधिक अवशोषण। तो जो जल का सर्वाधिक अवशोषण होता है वो हमारे बड़ी आंत में होता है। बड़ी आंत में जो है पाचन के बारे में बात करते हैं तो याद रखना बड़ी आंत में पाचन नहीं होता है। बड़ी आंत में जो पाचन की क्रियाएं नहीं होती हैं, इस चीज को आप लोग ध्यान देना। उसके बाद बात कर रहे हैं मेरे साथी, ये जो इंटेस्टाइन होता है, जो लार्ज इंटेस्टाइन, इसके तीन भाग होते हैं। अब ये तीन भाग में कौन-कौन से भाग हैं? तो जो पहला भाग है उससे हम लोग किस रूप में, तो याद रखना उससे हम लोग सीकम के रूप में जानते हैं। जो दूसरा भाग होता है उससे हम लोग किस रूप में, तो कोलन के रूप में जानते हैं। और जो तीसरा भाग होता है उससे हम लोग किस रूप में, तो रेक्टम के रूप में जानते हैं। इस बात को आप लोग याद रखना। और याद रखना इसी बड़ी आंत से जुड़ा एक अंग होता है, जिस अंग, जो अंग हमारे बॉडी का एक क्या है, तो अनुवांशिक अंग है, जिसे हम लोग किस रूप में, तो अपेंडिक्स के रूप में जानते हैं। जिसे हम लोग किस रूप में, तो अपेंडिक्स के रूप में जानते हैं। इस चीज को आप लोग ध्यान देना। उसके बाद बात करें मेरे साथी, ये जो बड़ी आंत है इसकी अगर हम लोग बात करते हैं लंबाई कितना होता है, तो ढाई से तीन मीटर होता है। इस बात को आप लोग ध्यान देना। जबकि हम लोग बात करते हैं कि इस बड़ी आंत का मुख्य कार्य क्या है, अगर हम लोग बात करते हैं ये जो बड़ी आंत है इसका जो मुख्य कार्य होता है वो क्या होता है, तो याद रखना इसका जो मुख्य कार्य है जल का अवशोषण करना। ध्यान देना, वही हम लोग बात करते हैं कि भोज्य पदार्थ का अवशोषण करना। हम लोग बात करें कि जो भोजन है उस भोज्य पदार्थ का, ध्यान देना, हम लोग बात करते हैं किसके बारे में, तो साथ ही याद रखना हम लोग बात कर रहे हैं कि भोज्य पदार्थ का जो अवशोषण होता है, भोज्य पदार्थ का अवशोषण वो किस अंग में होता है, तो जो अंग है उसे हम लोग किस रूप में, तो छोटी आंत के रूप में जानते हैं। ध्यान देना, अगर हम लोग बात करते हैं इस छोटी आंत के बारे में, तो याद रखना इस छोटी आंत के भी हमारे तीन पार्ट, तीन भाग होते हैं, और वो तीन भाग में कौन कौन सा, तो पहला है जिसे हम लोग ड्यूडेनम के रूप में जानते हैं। ध्यान देना साथी, उसे हम लोग किस रूप में, तो ड्यूडेनम के रूप में जानते हैं। जो दूसरा पार्ट होता है उसे हम लोग किस रूप में, तो जेजुनम के रूप में जानते हैं। और जो तीसरा पार्ट होता है मेरे साथी, उसे हम लोग इलियम के रूप में जानते हैं। यह भी क्वेश्चन पूछा हुआ है कि जेजुनम किसका भाग है, यह भी क्वेश्चन पूछा हुआ है कि जेजुनम किसका भाग है, कोलन किसका भाग है, ये सब जो है ध्यान देना, ठीक है। तो ध्यान देना, ये जो छोटी आंत है ना, इसकी जो लंबाई है, इसकी जो लंबाई है छह मीटर, छह से साढ़े छह से साढ़े छह मीटर दिया देता है। इस बात को आप लोग ध्यान देना। अब कुछ लोग कह रहे हैं कि सर छोटी आंत की लंबाई ज्यादा है बड़ी आंत से, तो फिर ये क्यों होगा? तो मेरे साथ ही याद रखना कि छोटी आंत की लंबाई बस ज्यादा है, इसकी जो डायमीटर, इसकी जो व्यास है ना, वो क्या है, तो वो जो है बड़ी आंत की तुलना में कम है, इसलिए इसे हम लोग किस रूप में, तो इसे हम लोग छोटी, यानी इसे हम लोग छोटी आंत और उसे बड़ी आंत कहते हैं। इस चीज को आप लोग ध्यान देना। उसके बाद बात करें मेरे साथ ही छोटी आंत के अंतर्गत जो है एक अंगुली नुमा संरचना पाई जाती है। क्या बोले हमने कि एक अंगुली नुमा संरचना पाई जाती है, और इस अंगुली नुमा संरचना को हम लोग किस रूप में, तो याद रखना इसे हम लोग दीर्घ रोम या फिर इसे हम लोग किस रूप में, तो रसांकुर, या फिर इसे हम लोग इंग्लिश <coughs> सॉरी इंग्लिश में विलाई के रूप में जानते हैं। इस बात को भी आप लोग याद रखना। जो दीर्घ रोम क्या करता है मेरे साथी, तो याद रखना ये दीर्घ रोम क्या करता है, तो यह अवशोषण के क्षेत्रफल को बढ़ाता है। ये क्या करता है, तो अवशोषण के क्षेत्रफल को बढ़ाने का, क्षेत्रफल को बढ़ाता है। इस बात को भी आप लोग याद रखना, ठीक है, इस चीज को भी आप लोग याद रखना। ये जो है अवशोषण की क्षमता, और यहीं से जो हमारे छोटी आंत से भोजन का अवशोषण किया जाता है, इस बात को आप लोग याद रखना। इसका आंसर क्या करोगे, तो इसका आंसर आप लोग बढ़िया। ग्रसनी, आपको पता होगा कि ग्रसनी जो होता है हमारे किसका, तो जो आहार नाल है, और आहार नाल के साथ साथ जो श्वसन नाल है, यानी जो श्वास नली है, जो श्वास नली है, श्वसन तंत्र है, श्वास नली है, उस दोनों का कॉमन पार्ट होता है जिसको हम लोग फैरिंक्स के रूप में जानते हैं। और यही फैरिंक्स से दो नलियां निकलती हैं। एक नली मेरे साथ ही याद रखना जिसे हम लोग किस रूप में, तो ग्रास नली, और एक को श्वास नली के रूप में जानते हैं। तो ध्यान देना, उसी श्वास नली के ऊपर एक जो ढक्कन लगा होता है, जिस ढक्कन को एपिग्लोटिस कहा जाता है, जो कि भोजन को भोजन को श्वास नली में जाने से रोकने का काम करता है, ठीक है। तो ध्यान देना, इसी ये जो एक कॉमन पार्ट होता है, स्टोमक, पेटवा को कहते हैं ना, स्टोमक पेट को, जिसके तीन पार्ट पार्ट होते हैं, ठीक है, इस चीज को भी ध्यान देना, ठीक है। इसका आंसर क्या करोगे, डी करो। अगला क्वेश्चन देखो साथी क्या बोला, अगर कोई लिफ्ट व्यक्ति लिफ्ट में बैठा है तो उसे कब लगेगा कि उसका वजन बढ़ गया? लगेगा, इमेजिन होगा, ऐसा वास्तविकता में नहीं होता है। अगर ऐसा वास्तविकता में होता तो लिफ्ट में बैठे हमारा वजन ही बढ़ जाता। सर डिस्कशन सीमित करें कि क्वेश्चन नंबर बढ़ा दिया जाए। ओके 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 ओके, चलिए ठीक है। डिस्कशन को हम लोग सीमित करके क्वेश्चन नंबर को 20 से 25 कर देते हैं। अच्छा ठीक है, डिस्कशन को हम लोग क्या करते हैं कि सीमित करके क्वेश्चन को 20 से 25 कर दें, सही रहेगा। चलो सही है, वेरी गुड। आपके सजेशंस को देखा जाएगा। अगर कोई व्यक्ति लिफ्ट में बैठा है तो उसको कब लगेगा, ध्यान देना कि उसका वजनवा बढ़ गया, उसको लगता है, ऐसा होता नहीं है, उसको लगता है साथी, ऐसा होता नहीं है। तो कब, तो याद रखना मेरे साथी, मान लो कि कोई लिफ्ट है, अगर कोई लिफ्ट है और इसमें ये आप हो, ये जो है आप हो, आप जो भी हो, जो भी हो आप, आप बैठे हो, अगर लिफ्ट जो है एक त्वरण के साथ ऊपर जा रहा है, किस त्वरण के साथ, एक त्वरण के साथ ऊपर जा रहा है, तो इसमें जो व्यक्ति बैठा है उस व्यक्ति का जो आभासी भार होता है ना, ध्यान देना साथी, इमेजिनरी जो वेट होता है वो ग्रेटर देन होते हैं किसके, तो वास्तविक भार के। ऐसा कब होगा साथी, तो याद रखना जब कोई लिफ्ट, मान लो कि ये क्या है, तो ये जो लिफ्ट है और लिफ्ट जो है एक त्वरण से कहां जा रहा है, तो ऊपर जा रहा है, तब ऐसी घटनाएं घटित होती है। इस चीज को आप लोग ध्यान देना, ठीक है, इस चीज को ध्यान देना मेरे साथी कि जब लिफ्ट तेजी से ऊपर जा रही हो, जब लिफ्ट तेजी से नीचे जा रही हो, निरंतर वेग के साथ, नियत वेग के साथ नहीं, ध्यान देना जब लिफ्ट तेजी से ऊपर जाएगा, यानी तेजी से ऊपर जा रहा है, यानी यहां पर एक्सेलरेशन उत्पन्न हो रहा है, तब जो है वहां पर लिफ्ट में बैठे व्यक्ति क्या होगा, उसका आभासी भार, एक आभासी भार जो है वास्तविक भार से ज्यादा फील होगा। इस चीज को आप लोग ध्यान देना। इसका आंसर क्या करोगे, तो ए करना। और भी कुछ कंडीशंस हैं मेरे साथ ही ध्यान देना। अगर कोई लिफ्ट है और उस लिफ्ट जो है क्या होता है, तो समान वेग से, ध्यान देना मेरे साथी, समान वेग से क्या हो रहा है, तो समान वेग से ऊपर जाए या फिर नीचे जाए, समान वेग से अगर ऊपर भी जाता है नीचे जाता है, तो अगर समान वेग है तो यहां पे जो त्वरण होते हैं यानी जो एक्सेलरेशन होता है, ध्यान देना साथी, यहां पर एक्सेलरेशन उत्पन्न नहीं होता है, उत्पन्न नहीं होता है, इस चीज को आप लोग ध्यान देना। और इस स्थिति में, इस स्थिति में अगर समान वेग से ऊपर नीचे जा रहा है तो इस स्थिति में जो हमारा आभासी भार होता है ना, जो हमारा आभासी भार होता है, ध्यान देना साथी, आभासी जो भार होता है वो इक्वल होता है किसके, तो वास्तविक भार के। इस चीज को आप लोग ध्यान देना। ऐसा कब होगा कि जब लिफ्ट हमारा समान वेग से ऊपर या नीचे जाता है, लेकिन जब अत्यधिक तेज से नीचे आएगा तो आभासी भार जीरो होगा। अगर लिफ्ट की डोरी टूट जाए तो जो भी वस्तु उसमें रखा गया ना उसका भार शून्य हो जाएगा। अगर लिफ्ट की डोरी, जब लिफ्ट जो है हमारी जो त्वरण है, गुरुत्वीय त्वरण, उससे भी ज्यादा तेज से नीचे आती है, तो उस स्थिति में मेरे साथी याद रखना जो लिफ्ट में बैठा व्यक्ति है उस व्यक्ति का जो सर है लिफ्ट के ऊपर वाले छत से जा टकराएगा। इस चीज को आप लोग ध्यान देना, ठीक है। तो इसका आंसर क्या करोगे साथी, तो इसका आंसर आप लोग ए करना, बाकी की सारी कंडीशंस आपको आगे मिलेंगी। अगला क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन हमें संक्रमण से बचाने में मदद करता है? Which of the following helps to protect us for from infections, that is RBC, WBC, plasma and haemoglobin. तो सब लोग इसका आंसर बताओगे मेरे साथ ही। जाते जाते एक बार प्लीज आप लोग सेशन को लाइक करके ही जाना अगर आपको सेशन अच्छा लगा हो तो, और अपने सजेशंस भी हमारे कमेंट को जरूर देना कमेंट में, ताकि मैं आपके सजेशंस को लूं और भी क्वेश्चंस क्या हो, ठीक है। अगला क्वेश्चन आप लोग के सामने है। अगला क्वेश्चन है, अगला क्वेश्चन बोल रहा है मेरे साथ निम्नलिखित, मेरे साथ ही याद रखना आरबीसी इसका जो काम होता है ये ऑक्सीजन का परिवहन करना होता है। ध्यान देना, ऑक्सीजन का परिवहन करता है। हमारे शरीर में जो प्रतिरोधक क्षमता होती है, यानी जो एंटीबॉडी होती है, जो प्रतिरोधक क्षमता होती है, प्रतिरोधक क्षमता को बढ़ाता, बढ़ाना ये किसका काम है, तो वो जो है डब्ल्यूबीसी का। प्लाज्मा मेरे साथ ही याद रखना हमारे शरीर में जो कुछ खनिज पदार्थ होते हैं उसका परिवहन करने का काम करता है, जबकि हीमोग्लोबिन हमारे ब्लड को क्या करता है, तो हमारे ब्लड को रेड कलर प्रदान करता है। उसके साथ साथ यह ऑक्सीजन का परिवहन भी कराने में मदद करता है। याद रखना हीमोग्लोबिन कहां पाया जाता है, तो हीमोग्लोबिन जो है आरबीसी में पाया जाता है। और प्रत्येक स्वस्थ मनुष्य में, ध्यान देना, प्रत्येक स्वस्थ हम लोग मनुष्य के बारे में बात करते हैं कि मनुष्य में जो हीमोग्लोबिन होता है उसकी जो मात्रा होती है 15 ग्राम पर 100 एमएल होता है। इस चीज को भी आप लोग ध्यान देना। तो हीमोग्लोबिन, ठीक है, इसका आंसर क्या करोगे, तो इसका आंसर आप लोग बी करना, जो कि हमारे संक्रमण से बचाने का काम, इन्फेक्शन से बचाने का काम कौन करता है, तो डब्ल्यूबीसी। हम लोग डब्ल्यूबीसी, ठीक है, इसका आंसर बी होगा। अगला क्वेश्चन है कि पोखरण परमाणु परीक्षण, मेरे साथ ही याद रखना भारत का जो सबसे पहला परीक्षण था वो पोखरण परमाणु परीक्षण का आधिकारिक नाम क्या था? क्या स्माइलिंग बुद्धा था, थंडरबोल्ट था, flying eagle, Firebolt, fire test या फिर इनमें से कोई नहीं। यह हमारे सेशन का आज का लास्ट क्वेश्चन होगा। तीस क्वेश्चंस कल से फिर सर, दस from each section, okay. तीस क्वेश्चंस को मैं लाने का पूरा प्रयास कर रहा हूँ। रुको, मैं तीस क्वेश्चन, हाँ डिस्कशन थोड़ा कम होंगे लेकिन हम लोग जो है और इसमें क्वेश्चंस को संख्या को बढ़ाएंगे। ध्यान देना साथी, हम लोग बात कर रहे हैं कि यहाँ जो पोखरण जो परमाणु परीक्षण होता है उसका आंसर क्या करोगे, तो जो परमाणु परीक्षण हुआ था उसका जो नाम था उसका नाम था स्माइलिंग बुद्धा, मुस्कुराते हुए बुद्धा। इसका आंसर आप लोग ए करोगे, ठीक है। तो आप ये जो सेशन हमारा यहीं पर लास्ट होता है, फिर मिलेंगे कल, हम लोग अपने एपिसोड में मिलेंगे। आप लोग जरूर जुड़िएगा शाम को सात बजे, और भी अपने साथी और साथी के साथी मेल हो या फीमेल, सबको जो है जोड़ने का प्रयास करिएगा, ठीक है। तो आप लोग प्लीज अगले एपिसोड कल के शाम सात बजे इस सेशन को जरूर ज्वाइन करेंगे, और जितने लोग भी सेशन को देखे हैं अगर उनको अच्छा लगा हो तो मेरे साथ ही प्लीज आप लोग सेशन को एक बार लाइक कर देना और अपने कमेंट को जरूर बताना, मैं आपके कमेंट का इंतजार करूंगा ये सेशन कैसा लगा, ठीक है। एक बार फिर से मैं राकेश केसरी आप सभी को the Officers Academy के इस लाइव सेशन में स्वागत करते हैं। फिर मिलेंगे अगले सेशन में, तब तक के लिए गुड नाइट, जय हिंद and love you all, thank you.